वेलकम गाइस आज मैं भॉलकेनो लोन इंस्टेन रूपी इस एप्लिकेशन की रिव्यू करने चाहरा हूँ तो यह एप्लिकेशन कैसा है रियल है या फेक है आप लोगो को इस एप्लिकेशन पे लोन मिलेगा या नहीं इंटरेस्टरिट कितना मिलेगा और डिपेमेंट पीर रिजिस्टर नहीं है तो अगर अप लोग इस एप्लिकेशन से लोन लेकर रिपेमेंट नहीं करते हो तो भी आपकी सीविल इसकूर पे कोई भी एफेक्ट नहीं आएंगे बस इसका कस्तोमर कर बला है आपको कॉल करकर मैसेज करकर परिशान कर सकते है अभी आपकी अप लो को सौर्ट रिपेमेंट मिलेगा जैसे कि 14 देज एक महीना ऐसे ही अप लोग को मिलेगा इंतरेस्ट इस एप्लिकेशन पर बहुत ही हाई है जैसे कि 35% अप लोग को इहां में इंतरेस्ट पे करना पड़ेगा तो लोन के लिए अपलाई करने से पहले एक पर सोच लेना कि इ चाहिए आपके पास अधर काट होना चाहिए और आपके पास एक एक एक्टिव बैंक अकांट होना चाहिए और जिसका 6 महीने का स्टेटमेंट आपके पास होना चाहिए अगर यह सारी सीजा नहीं है तो आप लोग इस एकांट से मतलब इस एपलिकेशन से लोन नहीं ले सक आप लोग को अगर का साथ बादसीद करना साथ हो इस इमेल पर आपलोग को मैसेज कर सेकतों ऐसे आप फर्स ठीक सेंगे तो आप लोगो किसी भी लोन सो फर्स हो कि आपको अच्छा लगे कि हाँ भी मुझे इतना एमाउन का लोन इतना दिन में इतना इंतरेस्ट रिट में मैं शुका पौंगा तो उसे ही आप लोगो को एपलाइ करना है और इस एपलिकेशन पर ऐसा नहीं ह दो मिल जाएंगे अभी जो प्रॉब्लेम साथ है उसके बारे में भी सुन लो प्रॉब्लेम तो पहली प्रॉब्लेम आता है कि एपलिकेशन का यूजर अंतरफैस है वह इतना अच्छा नहीं है कभी कभी एपलिकेशन हैंक मरता है काफी लोगों को डिपेमेंट करने पर इ और आप अप्लिकेशन या सब्सक्राइब ट्मार्ट उक्वेस्ट के वहारता है पिश्च्व में इसक्रामय कोश्काता है már experience रहता है और अपलोगों की और अपलों के साथ कैसा बिइवक करता है और आप लोगों को क्या लगता है यह application रियल स्वेक है तो comment पर बताना मेरे ख्याल से immigrants जी असना है डी यापलीकेसन है फेक application नहीं है क्योंकि unst authentic पे loan मिलते हैं लेकिन वही interest rate बहुत ही high है और अगर आप लोग डिपेमेंट नहीं करते हो on time तो customer कर वह आप लोग को परिसान कर देंगे call करके message करके कभी-कभी तो आपकी relatives को भी application वाले call कर देते हैं क्योंकि आपकी context पे जितने भी numbers है यह application वाले को पता रहता है तो बस इतना ही बातों का आप लोग को ध्यान रखना है इतना भी बुड़ा application नहीं है fake नहीं है अगर आप लोग को कही और पर personal loan नहीं मिल रहा है कही भी नहीं मिल रहा है तो आप लोग यहाँ पे try करके देख सकते हो लेकिन ऐसे ही apply मत कर देना क्योंकि short period के लिए loan मिलते हैं और interest rate भी high है तो बात में आप लोग प्रॉब्लेम में फस सकते हो ठीक है तो मुझे तो बस इतना ही आप लोग को बताना था इस application के बारे में नहीं application है फिलाल की time पे guys इस अच्छा ही perform कर रहा है आगे जाके यह application कैसे perform करेगा आगे जाके इस application पे क्या क्या facilities आएंगे क्या update आएंगे या तो क्या नए नहीं problems लोगों को face कर सकते है लोगों को आ सकते है problems तो उन सब के बारे में फिलाल तो मुझे नहीं पता मुझे जितना knowledge था मैंने आप लो इन्सटन्ट रूपी लोग ये जो application है फिलाल के लिए अच्सा है आगे आप लोग खुच से थोड़ा अपने हिसाब से भी research कर ले ना अगर आप लोग ये video थोड़ा दिन बात देख रहे हो तो अपने हिसाब से भी थोड़ा research कर ले ना यहाँ पर जो भी comments यहाँ पर जो कोई डाउट है आप लोग पुछना साहते हो तो आप लोग बिंदास इसी वीडियो की कॉमेंट पे मुझे पुछिए अगर मेरे पास उसका एंसर होगा तो मैं आप लोगों के साथ सुरूर सेयर करूंगा ऐसे हर एक बंदे की कॉमेंट में पड़ता हूं और हर एक बंदे की कॉमेंट का मैं रिपलाई भी करता हूं यहां पर काफी लोगों ने अच्छा रिब्यूस दिया है काफी लोगों ने बुड़ी रिब्यूस दिया है जिन लोगों को लोन मिला है उन लोगों नहीं मिला है या तो बहुत ही जाधा हाई इंतरेस्ट डेट पे मिला है या तो बहुत ही short term के लिए मिला है उन लोगों ने यहां पर one star two star ऐसा रिब्यूस दिया है तो आप लोग भी ऐसे ही अपने हिसाब से देख सकते हो तो आप लोग smart बन दे हो मुझे पता है आप लोग अपनी decision कुछ से सोच समस्के ले सकते हो जो भी आप लोग करना है ठीक है तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही था फिर मिलते हैं आप लोग के साथ एक नहीं वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई गाइस लाव यू गाइस